गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी को अपना जो लेसन चल रहा है उपनिवेशवाद और देहात, सरकारी अभिलेखों का अध्ययन। इसमें हमने देखा कि किस प्रकार से जो जमींदार जो थे उन्होंने प्रतिरोध किया, उन्होंने अपनी रणनीतियाँ बनाई, जो जोतदारों की जो शक्ति का उदय हो रहा था, ठीक है, या जोतदार जो लोग थे वो उनकी जमीनों को जब हड़प रहे थे या खरीद रहे थे तो उसमें जो जमींदारों का जो प्रतिरोध था और जमींदारों ने किस प्रकार से अपनी रणनीति बनाई, किस तरह से उन्होंने एक ऐसा प्लान बनाया जिससे कि जो उनकी जमींदारी है वो उनके पास रहे, वो उनसे ना छीनी जाए और उनकी जमींदारी को किसी प्रकार का कोई खतरा ना हो। तो उससे संबंधित कुछ उन्होंने अपनी अलग अलग रणनीतियाँ बनाई थी। तो उनकी जो सबसे पहली तो रणनीति थी बेनामी खरीदारी। बेनामी खरीदारी का मतलब यही था कि भाई उन्होंने जो जमीन थी वो महिलाओं के नाम पे लेना शुरू कर दिया, चाहे उनकी पत्नियों के नाम हो, चाहे उनकी माँ के नाम हो। और सरकार में ये नियम था, आपको बताया था पिछले पार्ट में, कि जो महिलाओं के नाम से जो जमीन है उनको वो जो कंपनी है वो नहीं हड़पेगी या फिर जोतदार भी हैं वो ज्यादा नहीं कर सकते हैं। तो इसके बाद जो इसका दूसरा जो टॉपिक आता है, वो दूसरा जो टॉपिक था वो था जमीन के कब्जे की समस्या। यानी ये इनकी एक दूसरी रणनीति थी, जमीन के कब्जे की समस्या उत्पन्न करवा दी किनको, जोतदारों को। अब जमीन के कब्जे की समस्या में क्या थी, अब इसमें देखते हैं। पहली बात तो जमींदार अपनी किसी जमीन की नीलामी के समय अपने ही आदमियों से बोली लगवाते थे। यानी जो अगर मान लो उन्होंने राजस्व नहीं चुकाया समय पर, किन्होंने, जमींदारों ने, किनको, जोतदारों को, या फिर जो इनके जो रैयत हैं, जो किसान हैं, उन्होंने इनको नहीं चुकाया कर्ज, किनको, जमींदारों को। तो क्या हो जाता था कि राजस्व नहीं चुकाने के लिए बहुत जो कठोर नियम थे, उन नियमों के तहत इनकी जो जमीन थी, इनकी जो जमींदारी थी, उनकी नीलामी करवा दी जाती थी। तो अपनी जमींदारी को बचाने के लिए ये क्या कर लेते थे, सबसे पहले तो उस नीलामी के अंदर अपने खुद के आदमी खड़े कर देते थे। जैसे मान लो जो जोतदार हैं उनके आदमी या फिर जो दूसरी जो कंपनियों के जो आदमी हैं वो यहाँ पे नहीं आ पाते थे बोली लगाने के लिए, और अपनी जमीन को अपने आदमियों से बोली लगवाकर बाद में उनसे वो खुद ही ले लेते थे। कई बार बाहर के शहरी धनी वर्गीय लोग अधिक बोली देकर जमीन खरीदने में सफल हो जाते थे। मान लो कोई जमीन है, उसके एक लाख रुपए इनका आदमी अधिकतम बोली लगाई और बाहर का कोई आदमी वहां पे आ, आ गया और आने के बाद उसने एक लाख दस हजार रुपए भी अगर बोली लगा दी तो वो जो जमीन है वो किसकी हो जाती थी, उस शहरी व्यापारी की, या शहर से जो आने वाला व्यक्ति है, या जो बाहर से जो इनका जो आदमी नहीं है उनके अलावा कोई दूसरा आदमी उसकी वो जमीन हो जाती थी। परंतु ऐसे लोग कई बार जमींदार को लठैत यानी लठियाल जमीन में प्रवेश ही नहीं करने देते थे। अब आप कहोगे कि लठैत क्या होते हैं, इसका मतलब होता है कि लाठी लेकर खड़े रहने वाले लोग। यानी अगर मान लो जमींदार की जमीन है और उसको कोई बाहर का आदमी खरीद लिया, किसी ने उसको खरीद लिया, तो उसका कब्जा नहीं देते थे। कब्जा लेना क्या होता है, कब्जा लेने का मतलब होता है कि भाई किसी आदमी ने किसी को खेत बेच दिया, ठीक है, उनका आपसी विवाद है, आपसी झगड़ा है, और खेत बेचने के बाद उसने रजिस्ट्री तो करा दी उसके नाम, कोर्ट में गया, रजिस्ट्री करा के आ गया, लेकिन उसकी खेत को उनका जो कोई ताकतवर आदमी है वो बाहर आया या जोत रहा है, उसके पास वो ज़मीन है, वो उसको नहीं देना चाह रहा तो वो क्या करेगा, जो खरीदने वाला आदमी उसको मार पीट के भगा देगा या उनके सर फोड़ देगा या कोई कोर्ट कचेड़े और हो जाएँगे तो वो डर के मारे क्या करेंगे, कब्जा नहीं ले पाएँगे, जो पैसे लूट गए, जो लूट गए और कब्जा फिर बाद में कभी अगर सालों बाद अगर कोई उसके पास भी ताकत होती है या वो कुछ और हथकंडे अपनाता है कब्जे लेने के लिए या फिर कोर्ट उसको कब्जा दिलवाता है पुलिस भेज करके तो ही वो कब्जा लिया जाता है। ऐसी ही समस्या पहले थी, जो अब वर्तमान में जो समस्याएँ आती हैं कई बार कब्जे की, वो समस्याएँ पहले थी। पहले क्या थे कि जो रैयत, जो जमींदार जो जमींदार थे, वो जो उनके किसान थे, जो उनकी जमीनें बाज होते थे, उनको भड़का देते थे, ठीक है? या फिर जो रैयत के जो पुराने जमींदार के साथ लगा हुआ सहानुभूति होती थी। जो रैयत होता था वो क्या करता था, अपना जो मालिक समझता था उसको, भैया मेरे को ज़मीन देता है, तो उसके साथ कोई सहानुभूति या उसके साथ कोई लगाव यानी अपनापन महसूस होता था। इस कारण वह नए जमींदार को ज़मीन में घुसने नहीं देती थी। और कहने का अभिप्राय है कि नए बाहरी खरीदारों के लिए ज़मीन का कब्जा लेना आसान नहीं होता था। परिणाम स्वरूप बाहरी लोग जमीनों की अधिक बोली देकर खरीदने का साहस कम ही कर पाते थे। यानी मान लो जैसे उसने राजस्व नहीं चुकाया तो अपनी जमींदारी को बचाने के लिए या उसका विरोध जताने के लिए या उसकी रणनीति अपनाने के लिए उसने एक हथकंडा अपना लिया था कि ज़मीन आप कैसे कब्जा करोगे, मैं छोड़ूँगा ही नहीं, कब्जा ही नहीं छोड़ूँगा। और अगर कोई खरीद लिया, किसी ने आ गया, तो उसको लठैत का मतलब होता है लाठी लेकर खड़े रहने वाले लोग जो हमला कर देते हैं अचानक और जो मार पिटाई करते हैं। तो उन्होंने क्या काम किया कि कोई बाहर का लोग अगर आ भी गया तो वो साहस नहीं करेगा खरीदने का, तो जमींदार को इससे आसान राह हो गई। वो अपने ही लोग वहाँ पे खड़े कर देता था, उनसे बोली लगवा लेता था, वो ज़मीन उसके पास रह जाती थी और राजस्व नहीं दिया, वो नहीं दिया। तो इस प्रकार से इनका प्लानिंग थी। अब अगला क्या आता है, कुल मिलाकर हाँ हाँ संपन्न जोतदार के लिए नीलाम होने वाली जमीनों को खरीदना संभव था, क्योंकि उसके पास दबंग और लठियाल भी होते थे। अगर कोई जोतदार है, ठीक है, जोतदार तो जमींदारों से ज़्यादा संपन्न थे, तो वो क्या थे कि नीलाम होने वाली ज़मीन को अधिक पैसों में अगर उसने खरीद भी लिया तो वो संपन्न थे, उनके पास पैसे देकर के उनके पास भी दबंग लोग होते थे, लठियाल लोग होते थे। अगर जो कब्जा नहीं छोड़ रहा है, उसके पास दस आदमी लाठी लेके खड़े हैं, तो जो जोतदार है वो बीस आदमी लेके आया लकड़ी, एक एक को दो दो जने संभाल लेते हैं और फिर उनके साथ जब मार पिटाई होती है तो जमींदार के जो लठैत हैं वो वहाँ से भग जाते थे और उनको आराम से कब्जा मिल जाता था। तो ये भी एक तरीका था। तो स्थानीय रैयत का समर्थन उन्हें भी प्राप्त होता था। कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है कि संपन्न जोतदार तथा जमींदार बंगाल की अर्थव्यवस्था में स्थायी बंदोबस्त से उत्पन्न परिस्थितियों में अपना प्रभुत्व बनाए रखने में प्रयासरत रहे। यानी जो जो संपन्न जोतदार थे या जमींदार थे वो बंगाल की अर्थव्यवस्था में स्थायी बंदोबस्त से उत्पन्न परिस्थितियों में अपना प्रभुत्व यानी अपना जो लीडरशिप है उनकी वो वहाँ पर जमी रही। अब है बल्कि 19वीं सदी के मध्य तक तो बंगाल के सॉरी उन्नीस सौ उनतीस तीस की मंदी से पहले तक उन जमींदारों की शक्ति सुदृढ़ ही रही जो प्रारंभिक संकटकालीन दशकों में अपना अस्तित्व बनाए रखने में कामयाब हो गए थे। बल्कि 19वीं सदी के मध्य तक तो बंगाल के जमींदार अंग्रेज़ों के प्रमुख वफादार बन चुके थे। यानी जो बंगाल के जो जमींदार थे, ठीक है, वो कैसे भी करके राजस्व उन्होंने नहीं चकाया या कोई हथकंडे अपनाए या फिर उनको ताकतवर थे या कुछ भी थे या उनके पास खुद की सेनाएँ थी, है ना, खुद का अपना अस्तबल था या छोटे जमींदार या बड़े जमींदार ऐसे राजा का रोल रखते थे तो वो क्या हुआ कि अपना प्रभुत्व जिन्होंने या अपना अस्तित्व जिन्होंने बना के रख लिया, बाद में फिर क्या हुआ कि वो अंग्रेज़ों के पूरे पक्के वफादार बन गए थे। अंग्रेज़ भी इनके साथ दोस्ताना व्यवहार में आ चुके थे। जैसा कि ऊपर बताया गया है कि कंपनी सरकार का रवैया राजस्व के मामले में इनके प्रति कुछ लचीला हो गया था। यानी कंपनी भी ये सोचती थी, यार ये हमेशा हमारे साथ रहे हैं और भाई ये किसी भी तरह से कब्जा नहीं देंगे ज़मीन का या फिर ये खरीद लेंगे या फिर इतने साल से हमारे साथ ये काम कर रहे हैं। तो उनका जो रवैया है या उनका जो बात करने का, व्यवहार करने का तरीका है, वो थोड़ा लचीला हो गया था। लचीला का मतलब इनके प्रति ज़्यादा कठोर नहीं होते थे। कभी कभी कुछ कुछ मामलों में इनको वो छूट भी दे देते थे। इसने, इससे उनकी जमींदारी फली फूली। दूसरी ओर <clears throat> जमींदारों ने अठारह के जन विद्रोह तथा संथालन तथा अन्य कृषक विद्रोह के समय कंपनी सरकार की भरपूर सहायता की। उदाहरण के लिए महाराजा मेहताब चंद 1820 से अठारह जो तेज चंद के बाद वर्धमान का राजा बना था, ने अठारह तथा संथाल विद्रोह में सरकार का साथ दिया। यानी ये क्या था इनके? भाई अंग्रेज़ों का रुख इनके प्रति नरम था और ये अंग्रेज़ों के वफादार बन गए थे। तो जो उन्नीस अठारह का जो संथाल विद्रोह हुआ, ठीक है तो उसमें जो सरकार का और भी जो जनता थी उनका आपस में जिस तरह से विद्रोह हुआ तो उसमें ये जो मेहताब चंद थे, इन्होंने सरकार का साथ दिया था। सरकार किसका? अंग्रेज़ी सरकार का। तेजचंद के समय जमींदारी व्यवस्था शुरू हुई थी, इसलिए इस कानून, इस व्यवस्था के प्रारंभिक उतार चढ़ाव इसी ने झेले थे। परंतु मेहताब चंद के समय जमींदारी संकट से निकल आई थी। स्पष्ट है कि स्थायी बंदोबस्त से जमींदारी समस्याग्रस्त हुए, जमींदार समस्याग्रस्त हुए। यहाँ तक कि कुछ बर्बाद भी हुए, परंतु पूर्णतः विस्थापित नहीं हुए, उनका वर्चस्व कायम रहा। यानी कुछ लोग थे जिनकी जमींदारी उनके हाथ से निकल गई थी या जिन्होंने जमींदारी को छोड़ दिया था। बाकी ज़्यादा संख्या में लोग ऐसे थे जो अपनी जमींदारी को बचाने में सफल हो गए थे और वो वहाँ से विस्थापित नहीं हुए मतलब वहाँ से छोड़कर दूसरी जगहों पर जाकर वो नहीं बसे और वो उनका वर्चस्व अपना उन्होंने कायम रखा। तो ये था जमींदारों के प्रतिरोध और रणनीतियाँ। पहली तो थी बेनामी खरीदारी, किस प्रकार से खरीदारी कर लेते थे। दूसरा था ज़मीन कब्जे की समस्या, जो जोतदारों को जो ज़मीन कब्जे की जो समस्या आती थी, उससे किस प्रकार से इन्होंने अपनी जमींदारी बचाई, अंग्रेज़ों के वफादार बने, अंग्रेज़ों का इनके प्रति लचीला रुख बना और किस प्रकार से अठारह सत्तावन की क्रांति में भी इन्होंने जो मेहताब चंद थे, इन्होंने सरकार का साथ दिया और उस विद्रोह को समाप्त करवाया। अब कल हम पढ़ेंगे फर्मिंगर की पांचवी रिपोर्ट। यानी बंगाल में जो एक परिवर्तन के दौर से जब गुजर रहा था तो यहाँ जो फर्मिंगर कोई यहाँ लेखक थे, वो अपनी रिपोर्ट्स भेजते थे समय समय पर। जैसे हम बोलते हैं कि भाई एक सर्वे होता है कि किन लोगों के दिमाग में क्या मन चल रहा है, क्या बात चल रही है, इनके मन में क्या विचार हैं या क्या बताना चाह रहे हैं। तो सर्वे की पहले चार रिपोर्ट वो भेज चुके थे इसी से संबंधित, जो भारत में ये अपना शासन कर रहे थे। तो इसकी पांचवी रिपोर्ट क्या थी, वो हम उसके बारे में कल अध्ययन करेंगे। आज के लिए इतना ही। तो इसमें जो प्रश्न है, तो इसमें जमींदारों का जो प्रतिरोध और जो रणनीतियां हैं, ठीक है, तो इसमें जमीन कब्जे की समस्या क्या थी, ये आपको आज बताया है। और इसमें से एक मैं प्रश्न भेज रहा हूं, उसको आप अपने फेयर नोटबुक में करना है आपको।